बाकी इसके अंदर एडास के जो अपने सेंसर आते हैं वो इसके अंदर अवेलेबल है नहीं। इसका जो व्हील बेस है वो अब आपको 2670 mm का मिलने लग गया है, जिसकी वजह से गाड़ी भी लंबी हो गई और उसकी विड्थ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। सेंटर के अंदर Hyundai का लोगो और वही पोपो वाला इसके अंदर आ जाता है हॉर्न। जी यहाँ Hyundai का एक बड़ा ही तगड़ा फीचर, आप इसे बोल सकते हो तगड़ा, किसी को ये इरिटेट करने वाला लगेगा, किसी को सही लगेगा। Hi everyone, this is Nishant and this is the all new futuristic and precious Verna by the Hyundai. शायद इसके बारे में ज़्यादा आपको इंट्रोडक्शन की ज़रूरत होगी नहीं, क्योंकि इसने वैसे ही पूरा जो सेडान सेगमेंट का मार्केट था उसको पूरे को गरमा दिया है। अपने सामने खड़ी है ऑल न्यू Hyundai की वो verna। ये verna का SX वाला वेरिएंट है जो कि सेकंड टॉप मॉडल आता है। देखिए जी, स्टार्ट करते हैं अपन चाबी से। कुछ इस टाइप की आपको वही पुराने जैसी वाली की मिल जाती है। इसके अंदर होल्ड का जो ऑप्शन है वो इसके अंदर नया ऐड कर दिया गया है इस बार। फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। फ्रंट के अंदर आपको Hyundai का लोगो मिल जाता है जो साइज के अंदर काफ़ी बड़ा हो चुका है। उसके बाद में इस साइड के अंदर इसके DRLs आ जाते हैं जो कि नए हैं और कहीं ना कहीं Hyundai कोशिश कर रही है अपनी जो इलेक्ट्रिक की इनकी जो गाड़ी सीरीज आने वाली है आइकॉनिक के नाम से, उसके अंदर ये आपको देखने को मिल जाएंगे। नीचे की ओर अपन आते हैं तो यहाँ आपको फुली LED का हेडलाइट सेटअप मिल जाता है, जिसके अंदर आपको साइड कॉर्निंग लैंप आ जाता है, नीचे की ओर इंडिकेटर आ जाते हैं, वहीं फॉग लैंप का जो ऑप्शन है वो उसके अंदर आपको मिसिंग मिलेगा। इस साइड के अंदर जब अपन आते हैं तो यहाँ आपको ब्लैक पियानो फिनिश के अंदर ये ग्रिल मिल जाती है। थोड़ा बहुत क्रोम का पैटर्न भी इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा और काफ़ी स्पोर्टी एक्सेंट इसके अंदर ऐड किया है Hyundai ने इस बार। बाकी इसके अंदर एडास के जो अपने सेंसर आते हैं वो इसके अंदर अवेलेबल है नहीं। इसके अंदर आपको फ्रंट के अंदर चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और फ्रंट से कुछ ऐसा आता है इस Hyundai verna का ये लुक। अब चलते हैं अपन इसका जो साइड प्रोफाइल है उसके बारे में। So let's talk about the side profile of this futuristic Verna. तो इसका जो आप साइड से प्रोफाइल देखोगे तो गाड़ी पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है, because the reason is इसका जो व्हील बेस है वो अब आपको 2670 mm का मिलने लग गया है, जिसकी वजह से गाड़ी भी लंबी हो गई और उसकी विड्थ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इसकी विड्थ और लंबाई बढ़ी है तो अंदर का जो स्पेस है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। अपन बात करते हैं टायर की, तो इसके अंदर आपको गुड ईयर के टायर मिल जाते हैं। टायर साइज की अगर अपन बात करें तो इसके अंदर आपको दो सौ पाँच बट्टा पचपन आर सिक्सटीन यानी सोलह इंच के इसके अंदर आपको टायर साइज मिल जाती है, जबकि जो इसका स्पेयर टायर आता है वो आपको फिफ्टीन इंच का ही देखने को मिलेगा। टायर जो है वो Hyundai का इनका DNA diamond cut alloy wheel वो आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। बाकी गाड़ी के अंदर जो कट और क्रीसेज हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे और कहीं ना कहीं ये रिजम्बल करती है अपनी जो Hyundai Tucson आती है उसके साथ में। बात करते हैं यहाँ, तो यहाँ आपको इस बार क्रोम के अंदर नहीं मिलेगा। इसके जो डोर हैंडल है वो आपको एल्यूमिनियम फिनिश के साथ में मिलेंगे और ये क्रोम का थोड़ा अलग पैटर्न है, उसके मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगा। बाकी यहाँ आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाते हैं, ये लॉक का आ गया अपना।
और ये जो मेरे सामने खड़ा है एस वाला है तो इसके अंदर आपको नीचे की ओर जो एक क्लेडिंग टाइप से दिख रही है, ये थोड़ी इस टाइप की मिलती है। बाकी अपन ने टायर साइज़ की बात ही कर ली, दो सौ पाँच बट्टा पचपन आर सिक्सटीन के मिल जाते हैं। अब चलते हैं अपन इसके रियर प्रोफ़ाइल के अंदर। तो देखिए जी, रियर का इसका लुक है ना, काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव रियर से जैसी फ्रंट से स्पोर्टिया लग रही है, वैसे ये पीछे से भी स्पोर्टिया लगती है। किसी को आगे का लुक इसका ज़्यादा पसंद आता है, किसी को पीछे का। पीछे अपन बात करें तो यहाँ आपको Hyundai का लोगो मिल जाता है, यहाँ पर verna की अगेन से बेजिंग आ जाती है, ऊपर की ओर अपना साफ़ फिन एंटीना आ जाता है, इस साइड के अंदर डिफोगर आ जाते हैं, यहाँ आपका हाई माउंटेड स्टॉप लैंप आ जाता है। अब बात करते हैं अपन इसके रियर टेल लैंप की, तो इसके अंदर आपको कनेक्टिंग पैटर्न जो Hyundai ने अपना इस बार डीएनए चेंज कर लिया, आपने देखा होगा ट्यूशन वेन्यू सबके अंदर आने लग गए हैं, तो वो मिल जाते हैं। इस साइड के अंदर मिल जाते हैं इसके जो टेल लैंप है वो, तो इसके अंदर आपको यहाँ साइड इंडिकेटर मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। और इसके अंदर जो आप देखोगे तो इसकी जो लाइट का पैटर्न है पीछे का, उसके अंदर आपको डायमंड कट टाइप से नजर आएंगे, जैसे इसके टायरों में उसी टाइप से आप देखोगे। इसके अंदर जो राइट का रिफ्लेक्शन आता है वो थोड़ा ऊपर से होकर नीचे आता है और ये नीचे से साइन करता है। फिर लाइट का डिजाइन है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक अट्रैक्टिव डिजाइन है। पीछे की ओर आपको चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ आपको जो बम्पर मिलता है इसका, वो भी कहीं ना कहीं डायमंड कट की ये जो डिजाइन है वो उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी पीछे से इसका जो लुक है काफ़ी शानदार लुक है। साइड से मैंने आपको बता ही दिया, व्हील बेस इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, तकरीबन 2670 एम एम का व्हील बेस मिलने लग गया है इसके अंदर आपको। बाकी लुक के अंदर तो कोई कमी इसके अंदर आपको कहीं करने वाली है नहीं। अब चलते हैं अपन इंटीरियर के अंदर, तो देखो जैसा कि फ्रंट से अग्रेसिव है, उस इंटीरियर के अंदर भी काफ़ी शानदार चेंज किए हैं इसके अंदर। तो जी देखिए कुछ इस टाइप का इसके अंदर आपको ये डोर पैटर्न मिल जाता है। डोर के अंदर आपको थोड़ा बहुत सॉफ्ट टच का फील इसके अंदर देखने को मिलेगा। अगर ज़्यादा देखना है तो उसका जो टर्बो वेरिएंट आता है उसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा ये देखने को मिल जाएगा। यहाँ इसके जो डोर वगैरह के हैं कंट्रोलर्स वगैरह आगे, इस साइड के अंदर डोर ओपनर आ ही जाता है। यहाँ बोतल होल्डर, मतलब जगह देखो आप कैन रख लो जी से यहाँ, ये बात मैंने आपको कर ली। बाकी देखो इसका जो टॉप वाला वेरिएंट आता है या एस एक्स ऑप्शनल जो भी इसका आएगा और जो टर्बो के अंदर आता है उसके अंदर आपको बोस का साउंड सिस्टम मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर आपको बोस का साउंड सिस्टम मिसिंग मिलेगा। बाकी यहाँ आपका ट्विटर का स्पेस आ जाता है। अब चलते हैं अपन अंदर की साइड, तो अंदर से जब आप इसका लुक देखोगे ना, रियल के अंदर ये फ्यूचरिस्टिक टाइप से लगती है। अंदर से देखो चाहे बाहर से देखो, क्योंकि इसका अंदर नए नए जो डिजाइन के अंदर इस बार चेंजेस किए हैं ना, और धीरे धीरे अपनी गाड़ियों में जैसा ये करता आ रहा है। देखिए सीट की अगर मैं बात करूं तो ये जो मॉडल है एस एक्स वाला, उसके अंदर आपको नॉर्मल सीट मिल जाती है, लेकिन जब इसके अंदर आप अपर वेरिएंट चूज करते हो, एस एक्स ऑप्शनल हुआ अपना या टर्बो के अंदर हुआ, तो उनके अंदर आपको लेदरेट अपहोल्स्ट्री वगैरह मिल जाती है, वेंटिलेटेड सीट मिल जाती है। इस बार हीटेड का भी सीट है, लगभग जो 40-50 लाख से ऊपर वाली गाड़ियों में आते हैं फीचर, वो आपको इसके अंदर 20 लाख के अंदर मिल ही जाते हैं।
देखिए जी, इसके अंदर बात करते हैं तो इसके अंदर आपको फैब्रिक सीट मिलती है। सीट का डिज़ाइन टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और अब चलते हैं अपन अंदर की साइड में। तो Hyundai के अंदर मतलब स्पेस के मामले में जो ये verna है, इसके अंदर कहीं कमी आपको खलने वाली है नहीं, क्योंकि स्पेस इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। और अंदर अपन एंटर करते ही अब बात करते हैं अपन सबसे पहले इसके स्टीयरिंग व्हील की। तो इसके अंदर आपको सिंगल स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। बाकी जब आप इसके अपर वाले वेरिएंट जब लोगे टर्बो या एस एक्स ऑप्शन, उसके अंदर आपको टू स्पोक के अंदर और लेदर रैप्ड मिल जाता है और थोड़े बहुत रेड के इंसर्ट वगैरह भी उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। इस साइड के अंदर इसके एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल के बटन आ जाते हैं जो पहले इस साइड के अंदर आते थे, अब चेंज हो गए। बाकी का ये जो इसके मीडिया के कंट्रोल्स वगैरह यहाँ आ गए, फ़ोन के अपने मोड वगैरह हुए, सेंटर के अंदर Hyundai का लोगो और वही पोपो वाला इसके अंदर आ जाता है हॉर्न। और ये मिल जाता है इसका कुछ इस टाइप से, इसका जो स्पीडोमीटर टाइप से या इसका स्पीडोमीटर कंट्रोल आप बोल सकते हो। बाकी कुछ ऐसा मिल जाता है आपको इसका स्पीडोमीटर कंट्रोल, जिसके अंदर आपको ये आरपीएम वगैरह, किलोमीटर वगैरह सारे शो हो जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर इंफॉर्मेशन वगैरह आ जाती हैं। ये बात कर ली अपन ने। अब देखते हैं अपन इसका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये, तो ये आपको लगभग जो टोटल है यहाँ से लेके यहाँ तक की स्क्रीन जो 26 सेंटीमीटर की मिलती है वो लगभग 10.25 सेंटीमीटर की ये मिल जाती है इसके अंदर। इसकी अगर अपन बात करें तो इसके अंदर देखो जी काफ़ी अच्छे Hyundai venue अपना फीचर देती है। इसके अंदर इनका ब्लू लिंक वगैरह आ जाती है, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर फीचर्स वगैरह आ जाते हैं। बाकी जो आप, आप अपर वाला वेरिएंट चूज करोगे तो उसके अंदर आपको बोस का काफ़ी तगड़ा साउंड सिस्टम दिया गया है, लेकिन इसके अंदर आपको ऐसा कुछ मिलता है नहीं क्योंकि एस एक्स वाला वेरिएंट रह गया, सेकंड टॉप आ जाता है। बाकी इसके अंदर यहाँ आपका सब वूफर आता है, उसके आपको यहाँ जगह दी हुई मिल जाती है। और जो ऊपर वाला है उसके अंदर आपको एट स्पीकर का साउंड सिस्टम मिलता है, जैसा इसके अंदर कुछ है नहीं। यहाँ आ गए, यहाँ अपना हैजार्ड लैम्प का ऑप्शन आ गया। बाकी जो आपकी एम्बियंट लाइट है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। बाकी नीचे की ओर आ जाते हैं अपने एसी वगैरह के कंट्रोलर्स आ जाते हैं। अब देखिए जी, यहाँ Hyundai का एक बड़ा ही तगड़ा फीचर, आप इसे बोल सकते हो तगड़ा, किसी को ये इरिटेट करने वाला लगेगा, किसी को सही लगेगा। देखिए जी, यहाँ जो अब आप बटन प्रेस करोगे ना तो अब एसी चल रही है और इसको प्रेस करते ही यहाँ आपका मीडिया के कंट्रोल वगैरह आ जाते हैं, यानी इस बटन से आप स्विचेज कर सकते हो। इससे इंफोटेनमेंट सिस्टम की जो म्यूजिक वगैरह वो भी कंट्रोल हो जाएंगे और आपका एसी का जो क्लाइमेट कंट्रोल है वो भी कंट्रोल हो जाएगा। ये बात कर ली। बाकी यहाँ पर ये ऑप्शन की जगह है, यहाँ पर खाली आ जाती है। जब आप ऊपर वाले लोगे तो उसके अंदर वेंटिलेटेड सीट, हीटेड सीट, इनके ऑप्शन यहाँ आ जाते हैं। यहाँ आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, नीचे की ओर आपको वायरलेस चार्जर मिल जाता है। इस साइड के अंदर इसका गियर लीवर आ जाता है, ऑटोमेटिक और D C T, I C, I C V T, इसके सारे कोई ऑप्शन आपको इस बार इसके अंदर मौजूद मिलेंगे। यहाँ आ जाते हैं इसके बोतल होल्डर आ जाता है, यहाँ आर्मरेस्ट आ जाता है। क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है और स्पेस भी अंदर काफ़ी ज़्यादा सही है। अब बात कर लेते हैं अपन इसके ग्लव बॉक्स की। तो यहाँ आपको कूल टाइप का ग्लव बॉक्स इसके अंदर मिल जाता है, आराम से डिसेंट टाइप का स्पेस इसके अंदर आपको मिल ही जाता है। बाकी देखो इसका जो डैशबोर्ड का डिजाइन लेआउट है वो भी आपको ड्यूअल टोन के अंदर मिलेगा, नीचे व्हाइट मिल जाता है, ऊपर की ओर ब्लैक आ जाता है, बीच में एम्बिएंट लाइट है जो उसको मतलब चार चांद लगा देती है डिजाइन को। बाकी डोर वगैरह की अपन ने बात कर ली, सीट वगैरह क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। ऊपर की ओर अपना जो सनरूफ वगैरह आ जाता है, सनरूफ आता है वो इलेक्ट्रिक के अंदर आ जाते हैं, यहाँ कंट्रोल आ जाते हैं, यहाँ अपने वेनल्टी व्हीलर आ जाते हैं दोनों साइड के अंदर। क्वालिटी तो देखो सही आनी है। और अब चलते हैं अपन रियर साइड के ओर। तो रियर के अंदर भी आपको स्पेस काफ़ी तगड़ा मिलेगा, क्योंकि रीजन is छब्बीस सौ सत्तर एम एम का व्हील बेस जो इसके अंदर आपको मिलता है। रियर के अंदर चलते हैं अपन। तो ये देखिए जी रियर के अंदर सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर रखी थी। बाकी वैसे भी देखो ना, मैं अगर सीट इस, इस पोजीशन पे है तो आपको लेग रूम, हेड रूम है गाड़ी के अंदर काफ़ी सही मिल जाता है। इस साइड के अंदर हैंडल बार इसके आ जाते हैं। बाकी स्पेस मामले में कोई आपको कमी खलने वाली नहीं है, स्पेस भी बढ़ चुका है और गाड़ी चौड़ी भी हो गई है। यहाँ आपको दो एसी के वेंट आ जाते हैं, नीचे अपने चार्जर वगैरह आ जाते हैं और इस साइड के अंदर ये आ गए। यहाँ भी आपको आर्म रेस्ट दिया हुआ है, बीच के अंदर दो बोतल होल्डर बीच के अंदर मिल जाते हैं। सीट की कुशनिंग वगैरह क्वालिटी वगैरह काफ़ी ज़्यादा सही है। तो ये दिखा दी मैंने आपको, रियर से भी दिखा दी और फ्रंट से लुक कुछ ऐसा इसका आता ही है। मैंने आगे की जो डिटेल्स थी वो भी आपको बता दी। और अब चलते हैं अपन इसका बूट स्पेस देखने। और डोर वगैरह का था जो मैंने आपको बता दी, यहाँ आपको बोतल होल्डर काफ़ी अच्छा स्पेस वगैरह मिल ही जाता है। देखिए जी बूट स्पेस भी है ना इसका, देखा जाए तो काफ़ी बड़ा हो चुका है। मतलब आपको मैं दिखाता हूँ, लगभग 528 लीटर का बूट स्पेस इसके अंदर आपको मिल जाता है। ये देखिए जी काफ़ी बड़ा, मतलब वहाँ तक देखो दो आदमी आराम से सो जाओ जैसे इसके अंदर। ये बता दिया मैंने आपको। नीचे इसका स्पेयर व्हील आ जाता है, ये तकरीबन आपको 15 इंच का ही मिलता है, जो कि सभी में ही आता है, लगभग ऐसा एक इंच कम आता ही है। तो ये मैंने दिखा दिया आपको, काफ़ी अच्छा स्पेस इसके बाद अंदर आपको देखने को मिलेगा। बाकी कैमरा यहाँ मिल ही जाता है। तो जी ये थी Hyundai की ये जो अपनी verna का sx वाला वेरिएंट था जो मैंने आपको दिखाया। इसका सेकंड टॉप मॉडल ये आता है। कीमत की अगर मैं बात करूँ तो इसकी कीमत चली जाती है ऑन रोड जाते जाते ये लगभग हो जाता है पंद्रह लाख तैंतीस हज़ार रुपये का। देखिए जी गाड़ी के जो भी फीचर्स थे, इसका जो लुक था, उनकी अपन ने सारों की बात कर ली। अब बात बचती है इसके इंजन की। तो देखिए जी इंजन की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर आपको दो टाइप के इंजन ऑप्शन इस बार मिल जाते हैं। 1.5 लीटर का एमपीआई पेट्रोल इंजन मिलता है जो मेरे सामने खड़ा है। इसके अलावा जो इसका टर्बो चार्जिंग वाला आता है उसके अंदर आपको 1.5 लीटर का टर्बो जीडीआई पेट्रोल इंजन मिल ही जाता है। डीजल ऑप्शन था वो इसके अंदर आपको बंद मिलेगा इस बार, क्योंकि जो नॉर्म्स आ रहे हैं उसके चक्कर में सारों में से हटाई दिए है। इंजन की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर आपको तकरीबन एक चौदह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 115 पीएस की मैक्सिमम पावर और एक सौ तैंतालीस पॉइंट आठ एन एम के आसपास का टॉर्क जनरेट करता है। ये बात कर ली अपन ने इसके इंजन की। बाकी अब बचता है मेरा कंक्लूजन। तो देखो कंक्लूजन की तो इसके अंदर ऐसी कोई बात ही नहीं है कि verna किसी को पसंद नहीं है। इसका लुक है काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव और स्पोर्टी है लुक इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। हर एंगल से आपको ये पसंद आने वाली है। लुक के मामले में इसके दो मायने भी आपको देखने को मिलेंगे, किसी को ये थोड़ी ज़्यादा पसंद आती है और किसी को बिल्कुल ही पसंद नहीं आ रही, क्योंकि इसका फ्रंट का जो लुक है, इनकी जो आइकॉनिक सीरीज इलेक्ट्रिक के अंदर आने वाली है उससे मैच खाता हुआ थोड़ा बहुत ये मिल जाता है इसका डिजाइन पैटर्न भी।
ये बात कर ली अपन ने। बाकी देखो प्राइस है इसकी दस पॉइंट सत्तासी लाख से स्टार्ट हो जाती है एक शोरूम और तकरीबन सत्रह पॉइंट पिचासी लाख के समथिंग चली जाती है। और ये मेरे सामने जो मॉडल खड़ा है, इस मॉडल की कीमत है पंद्रह लाख तैंतीस हज़ार रुपये। तो ये बात कर ली अपन ने Hyundai की जो ऑल न्यू Verna थी उसके बारे में। तो कैसी लगी आपको Hyundai की न्यू Verna और आज का हमारा ये वीडियो, बताइएगा ज़रूर हमें कमेंट्स में। बाकी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video, have a nice day.